सीयूईटी पीजी बहुत इंतजारों के बाद आंसर्स कीज आ चुकी हैं और सीयूईटी पीजी के आंसर्स की आने के बाद अब हम अब हमें रिजल्ट का इंतजार होगा। पर इस आंसर की और रिजल्ट के बीच का जो ड्यूरेशन होगा ये बड़ा सोचने विचार करने वाला रिजल्ट, बहुत सोचने विचार करने वाला समय होगा, क्योंकि बिकॉज यहां पर आपका रिजल्ट तो एनटीए का स्कोर तो आ चुका है, पर स्कोर में भी अभी आपके दो चार दो चार पांच क्वेश्चन में गड़बड़ गड़बड़ होगी, मतलब फाइनल स्कोर तो वो भी नहीं माना जाएगा फिर, राइट। अब फाइनल स्कोर नहीं माना जाएगा क्योंकि कुछ ना कुछ दो चार पांच क्वेश्चन में सभी के उसमें आंसर्स कीज में गड़बड़ है, तो आंसर्स कीज को आपको चैलेंज करना है, चैलेंज करने के बाद आपका एक फाइनल स्कोर आएगा। पर एक और गड़बड़ यहां पर देखने को मिलती है, वो ये है कि आपके पेपर्स का एक नॉर्मलाइज्ड रिजल्ट बनेगा, मतलब आपका जो रिजल्ट आएगा वो तो ठीक है, आपका स्कोर आएगा जो ठीक है, पर वो स्कोर जो होगा वो नॉर्मलाइज्ड होगा। नॉर्मलाइज्ड होने का मतलब है वो एवरेज होगा, उसका एवरेज इसीलिए होगा क्योंकि जब भी कोई पेपर दो तीन अलग अलग स्लॉट्स में होता है तो उनका एवरेज करना होता है, उनके रिजल्ट को एवरेज किया जाता है, क्योंकि डिफिकल्टी लेवल अलग अलग होता है ना सब पेपर्स का। तो वहां पर आपका जब जब पेपर का एवरेज किया जाएगा, नॉर्मलाइज्ड किया जाएगा, तो वो रिजल्ट कुछ और भी हो सकता है। हो सकता है कि आपका अभी खराब हो और बाद में वो वो अच्छा परसेंटाइल बनाकर आपको मिल जाए, और हो सकता है कि आपका बहुत अच्छा और बाद में वो स्कोर एक लोअर परसेंटाइल बनाकर आपको शो हो जाए, और ऐसा हुआ है और ऐसा होता ही आ रहा है। तो ठीक है, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अभी आंसर्स कीज आई है, आंसर की में आपको क्या करना है, तो आंसर की में आप पहले चेक कर लें, कहीं आपको लगता है कि कुछ एरर है तो वो एरर को आप ढूंढकर, आपको लगता है कि नहीं मैं इस क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहूंगा, वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, आप उसको चैलेंज करिए। हाँ, स्पेशली अगर वो एमबीए वाला पेपर हो तो आप एमबीए के लिए तैयारी कर रहे हो तो आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं वहां पर कि सर इस पेपर में एक क्वेश्चन को मुझे लग रहा है कि यार मैं चैलेंज कर दूं क्या, तो आपको लगता है तो एक बार डिस्कस करके भी आप चैलेंज कर सकते हैं, आप मुझे भेज सकते हैं, हम आपको चेक करके बता देंगे कि हाँ उसमें एरर है या नहीं है। ठीक है, चलिए तो ये था। अब हम यहाँ पर बात कर लूं कि मैं वेबसाइट पर आता हूं एनटीए की, आपको यहां पर एनटीए की वेबसाइट पर जाकर, एनटीए की वेबसाइट पर जाकर आपको इस तरह से मिलेगा and C U T dot N T dot net dot in display of the provisional answer key in question paper with the record. आप डाउनलोड कर लीजिएगा इसको, और डाउनलोड करने के बाद आपको इस तरह से कहीं वो दिखेगा। एक मिनट में आपको यहाँ पर दिखा दूं तो आपको इस तरह से वो आपको दिखेगा। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर दिया होगा दो सौ रुपए, two hundred rupees पर क्वेश्चन चैलेंज है। दो चार पांच क्वेश्चन कर रहे हो आप तो आप मान के चलिए हजार आठ सौ रुपए आपके खर्च होने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो चैलेंज करना भी जरूरी है क्योंकि एक परेशानी है कि गलती उनकी हो पर उनको बताना जरूरी है कि आप गलत हो, तो चैलेंज करिएगा, जरूर करिएगा, मार्क्स बढ़ते हैं अगर यहां पर चैलेंज आपका एक्सेप्ट होता है तो। वैसे होगा ना, क्योंकि आप चैलेंज को मन से तो नहीं करेगा ना, कोई बच्चा पागल है क्या दो सौ रुपए देके मन से मन से बोलेगा कि सर मेरे ये दस क्वेश्चन को बढ़ा दो, पागल है क्या कोई बच्चा? नहीं। तो आपको चैलेंज करना है, पहले पूरा चेक कर लीजिएगा, चेक करने के बाद हम उसको चैलेंज करते हैं। पंद्रह जुलाई ग्यारह बज के पचास मिनट आखिरी है पेमेंट का, लास्ट जो टाइम है पेमेंट का वो, और आप चैलेंज करने का समय तो ग्यारह बजे तक का है, आपको पचास मिनट और पेमेंट के एक्स्ट्रा दे रखे हैं, तो ग्यारह बजे के पहले पहले पंद्रह जुलाई के आप इसको चैलेंज कर दीजिए, राइट। तो छोटा सा वीडियो इसलिए मैंने बनाया कि आप इसमें चैलेंज करिए और चैलेंज आप जरूर करिए अगर आपको लगता है तो, ताकि आपके स्कोर बढ़े। और अगर बहुत ही कम है तो आप कोई मतलब ही नहीं है, पर हाँ थोड़ा बहुत स्कोर आपका कॉम्पिटिटिव है तो आप चैलेंज बिल्कुल करिएगा, क्योंकि चैलेंज करने से कुछ क्वेश्चन में भी अगर आपकी बढ़ोतरी होती है तो वो आपके लिए ही बेनिफिशियल होगा, ठीक है। तो ऑल the best, और इंफॉर्मेशन लेकर मैं आपके सामने आता रहूंगा इसी तरह।